दालों की कीमतों में पिछले कुछ दिनों से लगातार दबाव देखने को मिल रहा है। तुअर दाल की अगर बात की जाए तो तुअर दाल में खरीदारी सुस्त बनी रहने से मिलर्स की मांग कमजोर देखने को मिल रही है, जिसके चलते तुअर की कीमतों में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं निर्यात मांग सुस्त रहने से बर्मा तुअर की कीमतों में कोई बहुत ज़्यादा अंतर फिलहाल देखने को नहीं मिला है, जबकि आयातित मालों में गिरावट के असर से मसूर के भाव भी गिर चुके हैं। आयातकों द्वारा उड़द की घबराहटपूर्ण बिकवाली बढ़ाने और कम, खरीदारी कमजोर पड़ने से उड़द के भाव में भी कमी दर्ज की जा रही है। अगले महीने से उत्पादक मंडियों में नए उड़द की आवक शुरू हो जाएगी, जिस वजह से उड़द की कीमतों पर दबाव देखा जा रहा है। और बाजार जानकारों का ये कहना है कि आगे चलकर दालों की कीमतों में दबाव बना रह सकता है। त्योहारी सीजन के चलते मांग निकल सकती है, लेकिन कीमतों में कोई खासी तेजी की उम्मीद फिलहाल बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। बहरहाल तुअर और उड़द में लगातार कीमतों के अंदर दबाव देखने को मिल रहा है। Bureau report, market times TV.